जय माता दी। आज के इस वीडियो में हम सभी बात करते हैं कि हिन्दू धर्म में केसरी रंग का महत्व क्या है। आप जानते हैं हमारे झंडे में भी केसरिया रंग है, बल भरने वाला रंग कहा जाता है। आपने राष्ट्रगान भी गाया होगा, उसमें केसरिया रंग भरने वाला कहा भी जाता है। तो केसरिया रंग का महत्व जो है वो क्या है, अलग धर्मों में भी है, हम इस पर पूर्णतः चर्चा करेंगे। बहुत से लोगों से लोग सवाल पूछ देते हैं कि केसरिया ही क्यों, केसरी रंग क्यों, तो इस का जवाब आपको इस वीडियो में पूर्णतः मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। ये दुनिया रंगों से भरी हुई है। प्रकृति ने सभी वस्तुओं को अपना एक अलग रंग दिया हुआ है। ये व्यक्तिगत धारणा पर निर्भर करता है कि किस व्यक्ति को कौन सा रंग प्रिय लगता है और कौन सा रंग अप्रिय लगता है। लेकिन वास्तविकता तो ये है कि प्रकृति द्वारा बनाए गए रंगों में कोई भी रंग खराब नहीं है। मानव सभ्यता में अलग-अलग अवसरों पर अलग-अलग रंगों को प्राथमिकता दी गई है। जैसे कि शादी विवाह जैसे अवसर जो होते हैं, शुभ अवसर होते हैं, तो लाल रंग को यहाँ पर बहुत अच्छा माना गया है। मृत्यु इत्यादि होने पर सफ़ेद रंग को अच्छा माना जाता है और धार्मिक कार्यों के लिए साधु सन्यासियों के लिए केसरिया और पीला रंग का होना अच्छा माना जाता है। तो आज हम विशेष रूप से केसरिया रंग के विषय में बात कर रहे हैं। हिन्दू धर्म में केसरी रंग को बहुत ही शुभ माना गया है। धार्मिक कार्यों के लिए भी केसरी रंग का चुनाव किया जाता है और साधु सन्यासी भी केसरिया रंग को ही प्राथमिकता देते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ केसरी रंग ही क्यों? रंग तो सभी शुभ होते हैं। तो आइए जानते हैं अब इस सवाल के जवाब को। अग्नि जीवन से अज्ञान रूपी अंधेरे को दूर करने का प्रतीक है। जीवन से हर बुराई को दूर करने का प्रतीक है अग्नि। जीवन में सकारात्मक सोच का संचार करती है अग्नि, नकारात्मक सोच को दूर करती है अग्नि, प्रकाश का प्रतीक है अग्नि। केसरी रंग अग्नि के रंग के समान होता है, इसीलिए केसरी रंग शरीर पर धारण करने से अग्नि तत्व के समान ही हर तरह से सकारात्मकता प्राप्त होती है। यानी कि ये एक सकारात्मक और पॉजिटिविटी एनर्जी भरने वाला रंग है। अग्नि को सबसे पवित्र माना गया है। जिस प्रकार से अग्नि तत्व में मिल करके सब कुछ पवित्र हो जाता है, ठीक उसी प्रकार से केसरी रंग भी पवित्रता का प्रतीक होता है। आप जानते हैं कि किसी भी धातु को गला करके शुद्ध रूप में लाना हो तो अग्नि का इस्तेमाल किया जाता है, तभी वो शुद्ध रूप में आता है। क्या लोग बोलते भी हैं क्या अग्नि परीक्षा दिए हो क्या? तो अग्नि को शुद्धता का प्रतीक माना जाता है। तो केसरी रंग के वस्त्र जो भी जातक धारण करते हैं वे अपने विचार से पवित्र होने लगते हैं, ये माना जाता है। स्वयं को पवित्र रख करके ही आप स्वयं में सकारात्मक सोच को जन्म दे सकते हैं। साधु सन्यासी केसरी रंग के वस्त्र सिर्फ इसलिए ही नहीं पहनते कि इससे उन्हें एक अलग पहचान मिलती है, बल्कि इसलिए भी पहनते हैं ताकि वे स्वयं को पवित्र रख करके मोक्ष के मार्ग की ओर अग्रसर हो सकें, अपने आप को आगे बढ़ा सकें। प्राचीन समय में ऋषि मुनि अपने साथ अग्नि लेकर के चला करते थे। यह अग्नि उन्हें मोक्ष की प्राप्ति और सत्य के मार्ग की ओर अग्रसर करती थी। हर समय अग्नि को साथ लेकर के जाना आज की डेट में संभव नहीं है और ना संभव हो पाता था कई बार, तो ऋषियों ने केसरी रंग के ध्वज को साथ रखना आरंभ कर दिया। तभी से ये केसरी रंग को साथ रखने और केसरी रंग के वस्त्र पहनने की परंपरा चलती आ रही है। अब इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी ले लेते हैं। हिन्दू धर्म के अलावा बौद्ध धर्म में भी भगवान बुद्ध को केसरिया रंग के वस्त्र पहने हुए ही देखा गया है। बौद्ध धर्म के अनुसार केसरी रंग आत्मत्याग का प्रतीक होता है। आत्मत्याग से आशय है कि स्वयं को इस संसार की सभी मोह माया से विरक्त करना, यानी कि सारी मोह माया से कट जाना, दूर हो जाना। सिख धर्म में भी केसरी रंग को बहुत महत्व दिया गया है। तो केसरी रंग के बारे में जो जानकारी अब तक उपलब्ध है उसके अनुसार यही है कि ये बल भरने वाला रंग है और इसका इसी वजह से ज़्यादा उपयोग किया जाता है कि हमारे जीवन से बुराइयों को, जैसे अग्नि जो है गंदगी को दूर कर देती है, सफाया कर देती है और किसी भी धातु को शुद्ध बना देती है, वैसे ही केसरी रंग हमारे जीवन को शुद्धता देता है, हमारी बुराइयों को दूर करने में मदद करता है, बल भरता है, शक्ति देता है, इसीलिए इसका धारण किया जाता है। तो आज से आपसे जब भी कोई पूछे केसरी रंग ही क्यों, क्यों केसरी रंग का इतना चर्चा होता है, भगवा आप शब्द सुनते रहते हैं, बार बार किसी किसी से पूछ लिया जाता है कि आखिर भगवा क्यों, तो भगवा का जो महत्व है वो यही है। उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से ऐसी नई जानकारी हम लेकर के आते रहते हैं। साथ ही साथ आप सभी कमेंट कीजिए चैनल पर, मुझे बहुत खुशी होगी कि आपको ये जानकारी कैसी लगी, या आपको केसरी रंग के बारे में यानी कि भगवा रंग के बारे में कोई अन्य जानकारी है तो वो भी लिख भेजिए ताकि अन्य लोगों तक वो जानकारी पहुँच सके। इसके अलावा आप ये वीडियो अंत तक देखें इसलिए दिल से धन्यवाद। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Jeevan raksha चैनल के माध्यम से। फिलहाल विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से कमेंट में जरूर लिखें जय माता दी।